हेलो, वंदे मातरम स्टूडेंट्स। आज हम लर्न करेंगे ईवीएस का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है ऑल टुगेदर, यानी कि हम सब साथ में। ओके, तो यहाँ पे हमें कुछ वर्कर्स के बारे में लर्न करना है जो भी हमारी लाइफ के साथ जुड़े हुए हैं। ओके, तो चैप्टर बहुत ही इजी है और यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी स्टोरीज भी आने वाली हो, तो आप सब अच्छे से ध्यान देना चैप्टर में। तो पहला कॉन्सेप्ट शुरू करते हैं जो कि है रीड। यहाँ पे हमें कुछ रीड करने को दिया है, तो चलो रीड करते हैं। We use air, water and food. Sometimes we see them being misused. अभी हम क्या करते हैं, एयर का यूज़ करते हैं जब हम सांस लेते हैं तब, उसके बाद है वाटर, पानी का यूज़ करते हैं और खाने का यूज़ करते हैं। लेकिन कभी-कभी हम देखते हैं कि हम उसका मिसयूज़ करते हैं, उसको वेस्ट करते हैं। Environment give us land to grow food and build house. अभी इन्वायरमेंट जो है, पर्यावरण जो है, उन्होंने हमें लैंड यानी कि ज़मीन, ज़मीन क्यों दी है? क्योंकि हम उसके ऊपर खाना उगा सके, यानी कि हम फार्मिंग कर सके, जिससे हमारी खाने की चीज़ें हमें मिलती है, और दूसरा कि हम उसके ऊपर घर बना सके। Do we really do anything to maintain and preserve it? तो क्या हमने कभी ऐसा काम किया है कि हम उसको प्रोटेक्ट कर सके, हम उसको अच्छा रख सके? क्या हमने उस ऐसा काम किया है? यस, हम, हम लैंड को, हमें लैंड को क्लीन करना चाहिए, उसका मिसयूज़ होने से बचाना चाहिए, उसके ऊपर कचरे नहीं फेंकना चाहिए ताकि ज़मीन का प्रदूषण ना हो। Okay, our country is a country which rich diversity. अभी हमारा देश ऐसा है जहाँ पे बहुत सारी विविधताएं हैं। रिच यानी कि बहुत ही, रिच यानी कि बहुत ही धनी, बहुत ही हाई, और डाइवर्सिटी यानी कि विविधता। तो हमारे यहाँ पे भरपूर विविधताएं हैं। Our country shows diversity in religion, caste, language, sex and status. अभी हमारी कंट्री में कौन-कौन सी डाइवर्सिटी है, कौन-कौन सी विविधता है? तो रिलीजन, धर्म की, कास्ट की, लैंग्वेज की, भाषाओं की विविधता, बहुत सारी अलग-अलग भाषाएं बोलने वाले लोग यहाँ पे रहते हैं, बहुत सारे अलग-अलग कास्ट के लोग रहते हैं, अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, ईसाई, पारसी। उसके बाद जाति, जेंडर में विविधता, उसके बाद स्टेटस में कोई रिच है, कोई पुअर है। Okay, although these diversities are there, even then we are provided with equal facilities. Okay, अब ये डाइवर्सिटी क्यों है कि हम सबको, ये कोई भी डाइवर्सिटी क्यों ना हो, इतनी सारी विविधता होने के बावजूद भी सबको सही फैसिलिटीज मिलती है। We should think about where these facilities are derived from. अब ये हमें सोचना चाहिए कि हमें ये सारी फैसिलिटीज़ क्यों मिलती है। ओके, तो हमारी, हमें ये सारी सर्विस मिलती है, हमें ये सारी सेवाएं मिलती है, तो हम कहाँ से मिलती है, ये सारी फैसिलिटीज़ हमें कहाँ से प्रोवाइड होती है, इसके बारे में हमें सोचना चाहिए।
Here we shall discuss about that facilities we were getting and how much we are alert regarding them. यानी कि अभी हमें क्या डिस्कस करना है कि हमें कौन कौन सी फैसिलिटीज़ मिलती है और हमें उसके लिए किस तरीके से अलर्ट रहना चाहिए। ओके, उसकी सारी इंफॉर्मेशन हमें कलेक्ट करनी है इस चैप्टर में से। आगे है story. Once a boy name Aryan reached Ahmedabad. अभी एक लड़का था जिसका नाम था आर्यन, वो कहाँ पे पहुंचा? अहमदाबाद पे। Nobody knows where he came from. अभी किसी को पता नहीं था कि वो कहाँ से आया है। Where will he stay and what will he do to get food. वो कहाँ पे रहेगा और वो क्या खाएगा वो उसको पता नहीं था। All our needs are fulfilled by our parents. अभी हमें, अभी हमारा ख्याल कौन रखता है? हमारे पेरेंट्स, हमारे फैमिली वाले। तो हमारे पेरेंट्स हमारे कपड़ों का, हमारे खाने का, हमारी ज़रूरत चीज़ों का, हमारी पढ़ाई का, सारे तरीके का ख्याल रखते हैं। लेकिन आर्यन के पास तो कोई था नहीं, तो उसका ख्याल कौन रखेगा? वो बेचारा अकेला कैसे रहेगा? But who will help this boy, what will happen to him. अब ये जो बॉय है आर्यन, उसको कौन मदद करेगा और उसके साथ क्या होगा ये किसी को पता नहीं है। आगे हमें नेक्स्ट पेज पे देखना है, पेज नंबर ट्वेल्व पे। तो यहाँ पे बहुत सारे पिक्चर्स दिए, तो ये पिक्चर्स किसके पता है? ये वो बॉय आर्यन के है कि उसकी लाइफ के साथ क्या हुआ ना। देखो अभी वो अहमदाबाद यहाँ पे पहुँचा, फर्स्ट पिक्चर में हमें दिया है कि वो यहाँ पे पहुँचा, रोड पे अकेला खड़ा है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि बारिश हो रही है और वो बेचारा अकेला रोड पे बैठा है अपने सामान के साथ। बारिश हो रही है लेकिन सामने यहाँ पे देखो सीमेंट पाइप जो टनल होती है वो पड़ी हुई है। तो बारिश से बचने के लिए वो क्या करता है कि वो वहाँ पे चला जाता है। देखो वो उसके अंदर बैठ जाता है ताकि वो उसको बारिश से प्रोटेक्शन मिले, क्योंकि उसके पेरेंट्स नहीं है, उसके साथ और कोई है नहीं, उसका यहाँ पे घर नहीं है। ओके, फिर नेक्स्ट पिक्चर में हमें ऐसा दिखाई दिया है कि यहाँ पे वो कुछ कुकिंग कर रहा है, लेकिन वो आप देखो जो टनल में वो बैठा था बारिश से बचने के लिए उसी में वो बैठा है। ठीक है, तो यहाँ पे वो कुछ अपने लिए खाना बना रहा है, कुछ कुकिंग कर रहा है। उसके बाद देखो अभी यहाँ पे एक दूसरा लड़का दिखाई दे रहा है आर्यन के जैसा ही, लेकिन देखो यहाँ पे वो क्या कर रहा है कि कपड़े सुखा रहा है, मतलब कि उसने ये टनल को अपना घर बना दिया है। ओके, तो आर्यन ने ये टनल को अपना घर बना दिया है और दूसरा लड़का जो यहाँ पे आया है वो भी आर्यन की तरह है, वो भी कुछ ढूंढ रहा है कि मैं कहाँ रहूँ, कैसे रहूँ। तो नेक्स्ट पिक्चर में हमें दिया है कि उसके हाथ में कुछ है और वो आर्यन के पास जाता है और कुछ दोनों बातें करते हैं। दोनों सेम एज के लग रहे हैं, दोनों अकेले हैं, दोनों में से किसी के पेरेंट्स नहीं है, किसी के पास घर नहीं है। तो ये जो लड़का है वो आर्यन के साथ कुछ बात कर रहा है। अभी नेक्स्ट पिक्चर में हम देखते हैं यहाँ पे चार वुड फोर वुडन स्टिक्स है, कुछ टेंट जैसा उन लोगों ने बनाया है और ये दोनों एक साथ में अभी बैठे हैं। यानी कि ये जो टनल था जिसको आर्यन ने अपना घर बना लिया था और दूसरा कि ये दोनों बच्चे यहाँ पे बैठे हैं। यहाँ पे लास्ट पिक्चर में हम देख सकते हैं कि ये दोनों एक साथ कुछ कुकिंग कर रहे हैं और टनल में ही दोनों एक साथ रहने लगे हैं। यानी कि पिक्चर जो है ना उससे हमें पता चलता है कि आर्यन पहले अपनी लाइफ सेट करता है, टनल में रहता है, वहीं पे खाना बनाता है, सोता है, ओके। और यहाँ पे बाहर देखो अपने कपड़े भी सुखा रहा है। तो थोड़े ही टाइम में यहाँ वहाँ पे एक दूसरा लड़का आता है, यहाँ पे ग्रीन टी शर्ट पे आप देख सकते हो, आपकी बुक में भी होगा। तो वो लड़का उस वो भी आर्यन के जैसा ही था, तो वो आर्यन से मिलता है। आर्यन से उसने हेल्प मांगी होगी कि वो यहाँ पे रहने दे। उसके पास क्या होगा, टेंट बनाने का सामान होगा, कुछ क्लोथ्स हो गए, कुछ कपड़ा होगा और ये चार वुडन स्टिक होगी। और उससे क्या हुआ कि उन्होंने टनल के बाहर एक टेंट बना लिया है और वहाँ पे दोनों बैठे हैं, दोनों एक साथ खाते हैं और दोनों एक साथ रहते हैं, ओके। तो ये हुआ आर्यन के साथ। अभी देखो इन दोनों के पास अपने पेरेंट्स नहीं है, फैमिली नहीं है, घर नहीं है, मतलब इनके पास कुछ फैसिलिटीज़ नहीं है। कहीं पे भी वो अकेले जाते तो उसको उसकी फैसिलिटीज़ खुद फाइंड आउट करनी पड़ती है कि कहाँ रहेंगे, क्या खाएंगे, क्या बनाएंगे, ओके। हमें तो हमारी मम्मी खाना बना के भी देती है, कभी-कभी खिलाती भी है, है ना। तो देखो सारी फैसिलिटीज़ हमें अभी कहाँ से मिलती है, हमारे पेरेंट्स के पास से मिलती है बहुत सारी फैसिलिटीज़। अभी आगे कुछ थिंक एंड से का पोर्शन दिया है, यहाँ पे हमें कुछ सोच के क्वेश्चन आंसर्स बताने हैं। तो पहला है where would Aryan's first house be. अभी आर्यन का फर्स्ट हाउस कहाँ से कहाँ पे होगा? तो आर्यन का जो फर्स्ट हाउस कौन सा था कि वो सीमेंट पाइप थी, वही उसका हाउस हुआ ना, क्योंकि वहाँ पे वो बारिश आ रही थी तो वहाँ पे बैठा और वो वहीं पे रह गया, ओके। सेकंड है which facilities would Aryan have first. Aryan के पास सबसे पहले कौन सी फैसिलिटीज आई? तो रहने की, रहने की फैसिलिटी आर्यन के पास सबसे पहले आई। Why would another boy have joined Aryan. दूसरे बॉय ने आर्यन को क्यों ज्वाइन किया? क्योंकि वो भी अकेला था, उसके पास घर नहीं था, कुछ नहीं था और आर्यन भी अकेला रहता था, तो आर्यन के साथ वो रह गया। उसने पहले आर्यन से पूछा होगा कि क्या मैं आपके साथ रह सकता हूँ, तो आर्यन तो अकेला था, वो क्यों मना करेगा, ओके। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है what may another boy have brought with him. अभी जो दूसरा लड़का था वो अपने साथ क्या लाया होगा? तो दूसरे लड़के के पास क्या होगा, चार, उसके पास फोर वुडन पाइप और एक कपड़ा होगा। देखो यहाँ पे टेंट बनाने का सामान होगा और उसने यहाँ टनल के बाद ये सीमेंट पाइप के बाद बाहर एक बना लिया है टेंट और दोनों वहां पे आराम से बैठे हैं। तो उसके पास होगा टेंट बनाने का सामान।
अभी है who will be benefited due to both the boys beginning together. अब ये दोनों बॉयज साथ में रहे हैं तो को किसको बेनिफिट होगा? दोनों बॉयज़ को बेनिफिट हुआ क्योंकि आर्यन को भी कंपनी देने वाला कोई मिल गया, ओके, उसको टेंट बनाने का सामान मिल गया और वो लड़के के पास भी कुछ सामान होगा ना, तो दो, उस दोनों को एक दूसरे की कंपनी मिल गई और दूसरा लड़का जो है उसके पास रहने के लिए कुछ नहीं था, तो आर्यन ने उसको रहने के लिए जगह भी दे दी। तो ये जो दोनों बॉयज़ थे वो दोनों को बेनिफिट हुआ, राइट। अभी लास्ट है what other facilities would both the friends get now. अभी ये जो दोनों फ्रेंड्स है वो दोनों साथ में हुए तो उन दोनों को कौन सी फैसिलिटीज़ अभी मिल रही है? तो रहने की, खाने पीने की फैसिलिटीज़ अभी मिल रही है। वो जहाँ पे भी रहते हैं रोड पे रहते हैं, राइट। तो अभी जब तक वो टनल वहाँ पे है तो वहाँ तक तब तक उनके पास ये सारी रहने की, बाहर बैठने की, खाने पीने की सारी फैसिलिटीज़ अभी उनके पास अवेलेबल है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what would they do now to get more facilities. अभी ये दोनों ज़्यादा फैसिलिटीज़ के लिए क्या करेंगे? अभी इनकी कोई फैमिली नहीं है, पेरेंट्स नहीं है, तो ये दोनों क्या करेंगे? कुछ काम काम करेंगे, मनी अर्न करेंगे, पैसे कमाएंगे और उसके बाद उनको फैसिलिटीज़ मिलेगी, तब तक उनको कोई फैसिलिटीज़ नहीं मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है where would the boys buy vegetables from. वो वेजिटेबल किसके पास से लेते होंगे? जो वेजिटेबल सेलर होगा, वेंडर होगा, फेरी वाला होगा, जो सब्जी वाला होगा, उससे पास से वेजिटेबल लेंगे। Which things of nature would have been utilise by both the friends. अभी नेचर की कौन सी थिंग्स ये दोनों फ्रेंड यूज़ कर रहे हैं? तो वो ज़मीन को यूज़ कर रहे हैं, वो एयर को यूज़ कर रहे हैं और वो वाटर को यूज़ कर रहे हैं। ओके, ये तीनों नेचुरल चीज़ें हैं। ला, लास्ट तो सेकंड है what are the essential things required for a man to live. अभी इंसान को रहने के लिए क्या चाहे? इंसान को रहने के लिए कपड़े चाहिए, एक मकान चाहिए रहने के लिए, कोई जगह चाहिए और खाना चाहिए और सांस लेने के लिए एयर चाहिए। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी चीज़ें हैं? Air, water and food and clothes. Okay, तो अभी अब आर्यन के पास फैमिली नहीं है, कुछ भी नहीं, लेकिन फिर भी उसने अपने रहने का ठिकाना ढूंढ लिया, खाने की चीज़ें ढूंढ ली, उसके पास कपड़े हैं, तो उसकी जो बेसिक नीड है वो तो फुलफिल हो गई ना। लास्ट है how would this boys keep clear the area around their house. अभी वो जो उसका छोटी सी टनल है वो क्या है? उसका हाउस है, छोटा सा हाउस है। तो उसको कैसे क्लीन रखेगा? तो उसके आजू बाजू में कोई कचरा नहीं फैलाएगा, गंदे पानी वो वहाँ पे गंदा पानी नहीं डालेगा और हर रोज़ उसको क्लीन करेगा। इस तरह से वो अपने हाउस को क्लीन रख सकता है। देखो अभी एक लड़का है, ऐसे बहुत सारे लड़के हैं दुनिया में कि वो अकेले होते हैं, जिसको कोई पेरेंट्स नहीं होते, उनको कहीं पे भी रहने के लिए जगह मिल जाती है, कहीं पे भी वो भटकते रहते हैं। लेकिन क्या ये सही है? अभी ये फैसिलिटीज़ हमें क्यों मिली? क्योंकि हमारे पास नेचर है, हमारे पास इन्वायरमेंट है, ये सारी फैसिलिटीज़ हमें इन्वायरमेंट ने प्रोवाइड की है। ओके, इसलिए दोनों लड़के हैं अभी रोड पे टनल पे सर्वाइव कर सकते। ठीक है, तो आज हमने इतना लर्न किया। कुछ क्वेश्चन आंसर्स यहाँ पे लिखने नहीं थे, सिर्फ सोच के उसके आंसर्स बताने थे, तो वो हमने लर्न कर लिए। अभी आगे का जो पोर्शन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में लर्न करेंगे। ओके, वंदे मातरम।